पंच कूला में पूलिस ने स्नैचिंग की वारदातों का खुलासा करते हुए एसीपी क्राइम अरविंद कमबोश ने बताया कि वारदातों में दो आरोपियों को ग्रफतार किया गया है ग्रफतार किये गए आरोपियों की पहचान जस्पीर सिंगोर्फ, जोनी पुत्र रविंद्रपाल सिंग वासी गाउं, मोर ठिकरी टेरा बसी जिला मौहाली, उम्र 32 साल तधा अमिंद्र सिंगोर्फ, कालू पुत्र गुर्विंद्र सिंग वासी, गाउं सियोले हंडे सरा जि स्नेच, दूसरी वार्दाद का, 15 जुलाई, दोहजार्थ तेच को सैकटर 25 मार्केट में पीडित महिला शुयता वासी, सैके पच्छेस के गले सोने की चैन, के स्नेचिंग की वार्दाद को अंजाम दिया गया था, आरोपी नशे के लिए स्नेचिंग करके सोने की चैन को आ बखातार पंच्छकुले में सनेचिंगी वारदाथ बढ़ रही थी एक वारदात भी जो इसने कभूली है नो में एक है क्वारदात थी और एक उसके लावाद वह थो एक वारदात बहार की है पिजाब की है मोड ठीकरी थी बग्कि अभी हमने चार दिन का पुलिस रिमांद अब इन चेक तो जिस स्मों शेकल पर यह संचिंग करें देशी वर करने लोगी मोटर सेकल ती उसको रिकवर किया वी बाकि आगे जो चैन है उनको रिकावर करना इनका पहले भी कोई क्रिमिनल प्राद हाँ पहले भी इनका प्रिमनलिस्ट लिए एक एक एखलाप एंडिके शेकर आदिस्टेर करें हैं इनको रांगट से हाँ किया लाँ जीव अ हमहलिके रहने वोड़े ये नाम है जसमीर सिंग और एकका है अम नहींदर से और थे पर दी लिखते हैं के फॉसर नसे के बने करते थे इस निए पिस ठीश में अगए नशे के आदी ही लिए अगी और या दौमते देवाड़ी करते है उर गधिया है कि अ कि अ एक पोस्ट प्रजूट है एक तो सिल्वर अभी जो मोटर सैकल जिस पर बार बार लगातार वार्दत कर रहे थे यहाँ पर अभी बाकी जो जैन है उनकी रिगवरी करनी है अभी ये कोई लोकल में कोई बता रहे हैं मदनपुर में आए बोई जुना रहे हैं तो अभी रिमाट लिया है तो इसके रणा करेंगे तो इसके दिन के रिमाट दिन करेंगे अभी चाल दिन को ताज़ा अपडेट्स वह बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अजप्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना न भूलें